नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक पेनी स्टॉक के बारे में। देखिए ये जो स्टॉक है वो पेनी स्टॉक ज़रूर है, मगर कंपनी जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है फ्यूचर में ज़बरदस्त यहाँ पे आपको रैली देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ कंपनी जिस सेक्टर से काम करते हैं, मतलब जिस सेक्टर के वाइज कंपनी काम करते हैं, तो उसके ऊपर भी आपको मैं डेटा जरूर दिखाऊंगा फ्यूचर में इस कंपनी में कितना पोटेंशियल है। तो पूरा डेटा दिखाने से पहले मैं यही कहूँगा, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो मैं जिस कंपनी के नाम के बारे में आपको बता रहा था वो है trident लिमिटेड। तो trident के ऊपर मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूँ, फिर भी एक बार बता रहा हूँ क्योंकि trident ने डेली बेसिस जो अपटर्न दिखा रहा है, मतलब डेली बेसिस करीबन करीबन तीन चार पाँच परसेंट तक यहाँ पे रिटर्न दे रहा है डेली बेसिस, तो इसके ऊपर आपको जरूर नजर रखना चाहिए। देखिए trident एक मिड कैप टाइप कंपनी है, फिर भी देखिए धीरे धीरे ग्रोथ हो रहा है। अभी मैं पिछले जब वीडियो बना था करीबन करीबन थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ का कैपिटल मार्केट कैपिटलाइजेशन था, अभी fourteen thousand nine hundred crore market capitalisation बन चुके हैं, मतलब फिफ्टीन थाउजेंड मान के चलिए। इसका price range, current price range twenty nine point four rupees है। इसका हाई पिछले दिनों में हाई किया था, लाइफ टाइम का हाई, मतलब लाइफ टाइम का हाई भी किया है। देखिए trident कंपनी अभी पेनी स्टॉक मतलब थर्टी के अंदर है, मतलब ये पेनी स्टॉक ही मान के चलिए। तो पेनी स्टॉक जो है वो पेनी स्टॉक नहीं था। इस कंपनी अगर स्प्लिट नहीं किया होता, वन इज टू टेन इस रेशियो में स्प्लिट नहीं किया होता, मतलब एक के बदले दस शेयर मिला है। इसका प्राइस रेंज चल रहा था सेवेंटी रुपीज़ के अंदर, तो इसमें करीबन करीबन वन इज टू टेन मतलब सात रुपया इसका कंपनी का स्प्लिट होने के बाद प्राइस रेंज देखने को मिला। टोटली पेनी स्टॉक हो गया। तो इसके पीछे कंपनी का कुछ रीज़न था, इसीलिए शायद स्प्लिट किया, तो इसीलिए सात रुपये हो गया था, नहीं तो इस कंपनी आज आप फाइव हंड्रेड तक यहाँ पे देख सकते थे। तो कितना ज़बरदस्त इस कंपनी में पोटेंशियल है वो भी आपको दिखाऊंगा। कंपनी डिविडेंड भी ज़बरदस्त देते हैं, यहाँ पे करीबन one point one two two percent, और यहाँ पे पी रेशियो ठीक ठाक लेवल में है ट्वेंटी एट, और यहाँ पे return of capital employed ten point two percent, थोड़ा सा कम मुझे लग रहा है, फिर भी देखिए छोटा कंपनी है, इसका P return of capital employed और रिटर्न ऑफ इक्विटी दोनों ही एकदम लो लेवल में है। फेस वैल्यू अभी एक रुपये में है, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ company one is to ten ratio में स्प्लिट कर चुके हैं, ठीक है। तो कंपनी का कुछ पैरामीटर देख लेते हैं। कंपनी का कुछ पोज भी है, कुछ कॉन्स भी है, यहाँ पे देख सकते हैं। पोज मतलब company almost debt free company है, ये सबसे पॉजिटिव न्यूज़ है। कंपनी इज यहाँ पे देखिए expected to given good quarter, मतलब क्वार्टर बेसिस उन्होंने अच्छा खासा रिजल्ट भी करते हैं। कंपनी का जो टोटल डिविडेंड दे चुके हैं कंपनी fifty one point zero eight percent dividend भी कंपनी दे चुके हैं। कंपनी कुछ खराब मतलब नेगेटिव, खराब नहीं, कुछ नेगेटिव वीक भी है, वो है स्टॉक के जो ट्रेडिंग जो टाइम है वो बुक वैल्यू करीबन four point five zero, book value बहुत नीचे है। कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है वो करीबन करीबन four point three three percent है। पाँच साल में four point three three percent sales growth, मतलब सेल्स ग्रोथ उतना अच्छा खासा नहीं है। ठीक है, company mid cap small cap mid cap types company है, तो उतना अच्छा खासा तेजी यहाँ पे आपको नहीं देख सकते। कंपनी लो रिटर्न इक्विटी भी दे सक देते हैं, करीबन करीबन 11 परसेंट तीन साल में 11 परसेंट रिटर्न यहाँ पे दे चुके हैं। और company capital capitalisation interest cost भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। तो कंपनी का परफॉर्मेंस वाइज कंपनी जिस सेक्टर से काम करते हैं, मतलब कंपनी टेक्सटाइल कंपनी से काम करते हैं तो टेक्सटाइल से बिलोंग करते हैं। तो इस कंपनी का जो सिर्फ टेक्सटाइल बिजनेस नहीं है, इसका मदर बिजनेस टेक्सटाइल है। साथ ही साथ कंपनी सोलर पैनल के ऊपर काम करते हैं, साथ ही साथ कंपनी बहुत सारे प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं। मैं आपको अभी आपको दिखाता हूँ। अब trident का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से कंपनी सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है टेक्सटाइल दुनिया में। और यहाँ पे कंपनी का जो कुछ प्रॉफिट एंड रेशियो उसको भी देखना चाहिए, कंपनी जिस तरीके से प्रॉफिट कर रहा है। कंपनी धीरे धीरे जिस तरीके से प्रॉफिट कर रहा है वो ज़बरदस्त मुझे लग रहा है, क्योंकि कंपनी 2009 में करीबन 53 करोड़ का लॉस था, उसके बाद 2010 में 56 करोड़ का प्रॉफिट किया, उसके बाद फिर 2012 में 43 करोड़ का लॉस किया, 13 में 49 करोड़ का प्रॉफिट, 2014 में 194 करोड़ का प्रॉफिट, 2015 में करीबन करीबन देखा जाए 118 करोड़ का प्रॉफिट, 2016 में करीबन 242 करोड़ का प्रॉफिट, 2017 में 337 करोड़ का प्रॉफिट, 2018 में 266 करोड़ का प्रॉफिट, 2019 में करीबन 372 करोड़ का प्रॉफिट। और ओवरऑल बात करूँ 2020 में जिस साल में कोरोना का सिचुएशन स्टार्ट हुआ था उसी सालों में भी कंपनी ने 340 करोड़ का प्रॉफिट किया है। और 2021 मतलब इस साल में करीबन 304 करोड़ का प्रॉफिट। और टीटीएम मतलब आ, मतलब आ, पिछले सालों के आज ही के मतलब पिछले सालों के आज ही महीने से मतलब 2020 के अक्टूबर से आज के अक्टूबर तक कैलकुलेट कर किया जाता है तो 500 करोड़ का आप प्रॉफिट किया है। कंपनी का प्रॉफिट रेशियो ज़बरदस्त है, मुझे ये सबसे पॉजिटिव लगा। साथ ही साथ कंपनी का कुछ रिजर्व भी देख लीजिए, कंपनी धीरे धीरे रिजर्व भी ग्रोथ कर रहा है। 200 से लेकर आज के दिन करीबन 200 सॉरी 2800 का रिजर्व भी कंपनी बन चुका है। मतलब धीरे धीरे कंपनी रिजर्व भी बढ़ा रहा है। कंपनी का जो कर्जा है वो शॉर्ट टर्म का कर्जा है, लॉन्ग टर्म के नहीं है। कंपनी टोटली डेट फ्री कंपनी बनने वाला है। कंपनी का जो पैरामीटर है, कंपनी का जो डेटा है, कंपनी का जो शेयर होल्डिंग है, देखिए कंपनी शेयर होल्डर 2018 में करीबन 68 परसेंट था। अभी धीरे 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 ग्रोथ हो रहा है। देखिए धीरे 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 इस सालों में तो करीबन 63 सॉरी 73 परसेंट यहाँ पे होल्डिंग खुद प्रमोटर लेके बैठा है, क्योंकि प्रमोटर खुद जानते हैं कंपनी में कितना पोटेंशियल है, तो इसलिए प्रमोटर खुद यहाँ पे इन्वेस्ट करके रखा है। उसके बाद सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट किया है पब्लिक ने, क्योंकि पब्लिक को यही चीज़ चाहते हो, मतलब चाह चाहते हैं यही चीज़ कि trident एक पेनी स्टॉक है और अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी कर रहा है। मैं ये नहीं कहूँगा कंपनी खराब परफॉर्मेंस का, कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। साथ ही साथ कंपनी रिटर्न ऑफ इक्विटी बहुत कम है, मुझे कम लग रहा है। साथ ही साथ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो ज़बरदस्त है और इसीलिए पब्लिक ने भी यहाँ पे अच्छा खासा खरीदारी करके रखा है। देखिए पेनी स्टॉक में आप इन्वेस्ट जरूर करिए, मगर इन्वेस्ट करने से पहले एक बार उसका डेटा चेक करिए, उसका लॉन्ग टर्म के डेटा चेक करिए, उसके बाद इन्वेस्ट करिए, क्योंकि कंपनी किस तरीके से बिजनेस कर रहा है, फ्यूचर में कौन सा सेक्टर के ऊपर ज़्यादा काम करने वाला है, उसका बिजनेस मॉडल क्या है, उसके ऊपर को जरूर देखना चाहिए। तो भी इसका बिजनेस मॉडल भी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे डीएस देखिए करीबन point zero one percent holding और गवर्नमेंट भी यहाँ पे पॉइंट नाइन टू परसेंट और एफ I भी one point six zero percent holding करके रखा है। देखिए ये जो तीनों इंस्टीट्यूशन है, ये तीनों इंस्टीट्यूशन ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं किया है क्योंकि उसको अच्छा खासा रिटर्न चाहिए होता है कम दिनों में, तो trident में उतना अच्छा खासा रिटर्न कम दिनों में नहीं मिलता। फिर भी देखिए कुछ दिनों में बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे तेजी दिखा है, मैं उसके बारे में भी आपको दिखा देता हूँ। तो trident का जो सेल्स ग्रोथ है वो totally sales growth and profit growth बहुत वीक है। सिर्फ इसी सालों में अच्छा खासा सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला, मगर कंपनी जो रिटर्न दिया है बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पे सी ए जी आर परसेंट आप देख सकते हैं, दस सालों में थर्टी एट परसेंट, पाँच सालों में फोर्टी टू परसेंट, तीन सालों में सेवेंटी टू परसेंट, मतलब कितना ज़बरदस्त रिटर्न यहाँ पे देख सकते हैं। मतलब एक साल के अंदर आपका फंड डबल हो गया और यहाँ पे एक साल में तो करीबन two hundred seventy five percent का रिटर्न। मैं देखिए मैं खुद यहाँ पे इन्वेस्ट करके रखा हूँ। देखिए इसका मतलब ये नहीं मैं बहुत ज़्यादा रुपया यहाँ पे इन्वेस्ट करके रखा हूँ, मैं यहाँ पे थोड़ा सा अमाउंट इन्वेस्ट किया हूँ। तो मेरा जो प्राइस रेंज है, मतलब मैं हमेशा यहाँ पे कहता हूँ मैं इस कंपनी में करीबन करीबन साढ़े चार रुपये के अं-, अंदर यहाँ पे खरीदारी करके रखा हूँ। तो आप देख सकते हैं अभी भी मैं इस कंपनी में होल्ड करके रखा हूँ, अभी भी शेयर बेचा नहीं हूँ, क्योंकि इसका प्राइस रेंज अभी देख सकते हैं करीबन करीबन ट्वेंटी नाइन, मतलब मुझे कितना फंड कितना गुना हो चुके हैं आप देख सकते हैं। फिर भी देखिए मैं इसको होल्ड क्यों कर के रखा हूँ, क्योंकि कंपनी जिस तरीके से काम करते हैं, कंपनी जिस तरीके से बिजनेस मॉडल है, उसके हिसाब से कंपनी मुझे ज़बरदस्त लगता है, ठीक है। तो कंपनी के जो बिजनेस मॉडल है उसके बारे में एक बार देख लीजिए। मैं हमेशा आपको इस डेटा को आपको दिखाता हूँ। कंपनी देखिए टेक्सटाइल के ऊपर काम करते हैं, कंपनी बहुत सारे सेक्टर के ऊपर काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी कौन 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 सा कौन सा कंपनी के साथ टाई अप करके काम करते हैं, मतलब उसका जो टेक्सटाइल बिजनेस है वो यहाँ पे देख सकते हैं। होम स्टॉक, यहाँ पे जी एस है, और आप डी मार्ट को तो जरूर जानते हैं, रिलायंस मार्ट को भी जानते हैं, मिंत्रा भी जानते हैं, फ्लिपकार्ट भी जानते हैं, वॉलमार्ट, यहाँ पे देखिए अकाया है, होम टाउन है, बिग बाजार है, मेट्रो है। तो जितने सारे दिग्गज कंपनीज है उसके साथ इस कंपनी मतलब बिजनेस करते हैं, तो अच्छा खासा बिजनेस जरूर होंगे, क्योंकि इतने सारे दिग्गज कंपनी में उसका माल सेल करता है तो उसका बिजनेस भी ज़बरदस्त होते हैं। तो कंपनी का जो बिजनेस है यहाँ पे देख सकते हैं, बेड मतलब बेड के ऊपर भी काम करते हैं, यहाँ पे देखिए बात बात सेक्टर में भी काम करते हैं, पेपर सेक्टर में भी कंपनी काम करते हैं, यान के ऊपर भी काम करते हैं, मतलब जितने सारे धागे होते हैं उसके ऊपर भी काम करते हैं, केमिकल सेक्टर के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं, एनर्जी सेक्टर के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं, साथ ही साथ एफएमसीजी के ऊपर भी काम स्टार्ट किया है अभी। तो जितने सारे सेक्टर हैं ये सभी सेक्टर फ्यूचर के लिए ग्रोथ जरूर आपको देने वाला है। तो इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर नजर रखना चाहिए। तो पिछले दिनों में आपको लाइफ टाइम का हाई भी देखने को मिलेगा, करीबन ट्वेंटी nine point four zero ये कंपनी का फिफ्टी टू वीक हाई नहीं, लाइफ टाइम का भी हाई है। मतलब स्पीड होने के बाद जो लाइफ टाइम का हाई है वो देखा जाए, ये यहाँ पे लाइफ टाइम का हाई है करीबन थर्टी रुपीज़ के अंदर यहाँ पे कंपनी अपर सर्किट देकर बंद हुआ है। पिछले दिनों में फाइव परसेंट यहाँ पे रिटर्न देकर बंद हुआ है। तो कंपनी का लाइफ यहाँ पे एक साल के चार्ट पैटर्न आपको एक मंथ का चार्ट पैटर्न देखा तो करीबन थर्टी परसेंट रिटर्न, मतलब एक मंथ में थर्टी परसेंट रिटर्न, और यहाँ पे सिक्स मंथ में देखा तो करीबन वन हंड्रेड परसेंट रिटर्न, मतलब सिर्फ के सिर्फ सिक्स मंथ में ही वन हंड्रेड परसेंट रिटर्न। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखा तो करीबन करीबन फाइव थाउजेंड परसेंट का रिटर्न, ज़बरदस्त यहाँ पे रिटर्न आपको देखने को मिला है। तो इस डेटा को आपको जरूर फॉलो करना चाहिए, इस डेटा को आपको जरूर देखना चाहिए। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो मैं यही कहूँगा, पेनी स्टॉक में आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, इन्वेस्ट जरूर करिए। कंपनी ज़बरदस्त है, कंपनी के ऊपर उतना ख़राब कोई इफेक्ट भी नहीं है। तो फिर भी देखिए मिड कैप टाइप स्टॉक है, बहुत वोलेटिलिटी हो सकते हैं, तो इसके ऊपर आपको पेशेंस रखना होगा। कंपनी परफॉर्मेंस अच्छा दे रहा है और इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए मैं यही कहूँगा, आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ज़्यादा इन्वेस्ट मत करिए, सौ हज़ार रुपया तक इन्वेस्ट करिए, उससे ज़्यादा मत इन्वेस्ट करिए, क्योंकि देखिए आपका हज़ार रुपया लॉस हो जाता है तो आपका कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप यहाँ पे एक लाख, दो लाख, पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट कर देंगे तो देखिए आपको प्रॉफिट तो ज़रूर मिलने वाला है। मगर आ, आज थर्टी रुपीज़ चल रहा है, कल बीस रुपया, मतलब बीस रुपया प्राइस चलेंगे तो आपका फंड फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लॉस में चला चलेंगे। तो इसके ऊपर भी आपको नज़र रखना चाहिए। तो पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप सोच लीजिए और ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट मत करिए, थोड़ा सा इन्वेस्ट करके छोड़ दीजिए, तभी इस कंपनी में आपको अच्छा अच्छा खासा फ़ायदा मिलने वाला है। आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको मिल चुका होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।